दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका परीक्षा खबरी में। 14 मार्च 2022 की महत्वपूर्ण खबरों पर चर्चा करेंगे। यूपी पीसीएस 2022 के लिए आप लोग रेडी हो जाइए। नोटिफिकेशन आज, कल, परसों किसी भी दिन आ सकता है, मतलब नोटिफिकेशन आने के लिए तैयार है। 300 के आसपास पद हैं, पद बढ़ेंगे निश्चित रूप से। आप जब तक आपके प्रीलिम्स का रिजल्ट आएगा तब तक ये पद बढ़ते रहेंगे, इसलिए 300 ही नहीं रहेंगे, ये निश्चित है। उनतालीस पद पद अभी एसडीएम के हैं, 46 के आसपास पद अभी डिप्टी एसपी के हैं, इसी तरह अन्य पद हैं। स्पेशल पोस्ट भी काफ़ी संख्या में, लगभग 90 के आसपास, 100 के आसपास स्पेशल पोस्ट भी है। ठीक है, पदों का विवरण अगर आयोग देता है तो पता चल जाएगा। यूपी पीसीएस जे की न्यूज़ बताएं तो ये जो तकनीकी दिक्कतें थी डेढ़ वर्षों से चल रही थी, दो वर्षों से ईडब्ल्यूएस का चला, फिर दिव्यांग आरक्षण का चला, तो सब कुछ सॉल्व हो गया है। वो शासन से आयोग भी वो जो अमेंडमेंट्स हुए वो आ गए हैं। अब आयोग नोटिफिकेशन तैयार करके वो देगा। उम्मीद है कि अगले हफ्ते तक आपका यूपी पीसीएस जे का नोटिफिकेशन आ जाए। प्राथमिक शिक्षक भर्ती से संबंधित एक न्यूज़ आ रही होगी कि सत्रह हज़ार पद सुपर टेट का एग्ज़ाम होने वाला है सत्रह हज़ार पदों पे। तो आप लोग निश्चिंत रहें, जो लोग बीएड और टेट वाले हैं, सत्रह हज़ार मात्र पदों पे नहीं आएगा। सत्रह हज़ार पद अभी यहाँ पर आए हुए हैं अधियाचन के रूप में, इसलिए सत्रह हज़ार पदों का यहाँ पर जिक्र हुआ है न्यूज़पेपर्स में, क्योंकि जितने पदों पे अधियाचन आता है उतने ही बताए जाते हैं न्यूज़पेपर पे, न्यूज़ वालों को, न्यूज़ वाले वही छाप देते हैं। ये पद बहुत ज़्यादा बढ़ेंगे, ऐसे आसार हैं जो कि भर्ती बहुत लंबे समय से नहीं हुई है, तो नब्बे हज़ार से कम तो ये वैकेंसी नहीं आएगी आपकी। तो आप लोग मतलब कि इससे दुखी मत होइएगा जो न्यूज़पेपर्स में खबरें हैं। बहुत जल्द टीजीटी पीजीटी में भी नई भर्ती शुरू होने वाली है, नोटिफिकेशन की प्रक्रिया उसमें भी आरंभ होने वाली है। एलटी ग्रेड बीईओ और आरओ 2022, इनका जिस जिसको प्रतीक्षा है जिन छात्रों को, उनके लिए एक अच्छी खबर नहीं कह सकते इसको, क्योंकि इस वर्ष ये परीक्षाएं नहीं होंगी। तो किसी भी हाल में इस वर्ष एलटी, बीईओ और आरओ 2022 ये परीक्षाएं नहीं होने वाली हैं। इनके नोटिफिकेशन न के बराबर आसार हैं आने के। एलटी का आ सकता है इस साल के अंत तक। हाई कोर्ट से जल्द नई वैकेंसी आने वाली है। ये हाई कोर्ट की आर ओ आर ओ की वैकेंसी न होकर के विभिन्न अन्य जो पद होते हैं क्लर्क ग्रेड के और जो कचहरियों में होते हैं, तैंतीस सौ समथिंग पद हैं, इन पे भर्तियां शीघ्र स्टार्ट होने वाली हैं। हाई कोर्ट से आने वाली है वैकेंसी है। ठीक है, हाई कोर्ट आर ओ का जो अभी मामला चला था, काफ़ी धांधली उसमें सामने आई थी, स्पष्ट कोर्ट में है और बहुत जल्द उस पर निर्णय भी आ सकता है, क्योंकि कंसर्न है जिन्होंने ये परीक्षाएँ करवाई थी वो स्वयं इस बात को समझ करके शायद वो इसका पक्ष न लें, जैसा कि उनका स्टेटमेंट वगैरह आया है, लेकिन कुछ कहा नहीं जा सकता, वो तो कोर्ट में पता चलेगा कौन कहाँ किसके साथ खड़ा है। जो छात्र सफल हुए हैं आर ओ आर ओ में, उनको घबराने की आवश्यकता नहीं है, उनके साथ कुछ भी गलत नहीं होगा, गलत उनके साथ होगा जो गलत तरीके से आए हैं, अगर होना होगा तो। बाकी सिस्टम से बहुत ज़्यादा उम्मीद तो नहीं किया सकता है। आइए अब आपकी महत्व, आज की महत्वपूर्ण खबरों को देख लेते हैं। अगर यूपी पीसीएस प्रीलिम्स मुख्य परीक्षा या वैकल्पिक विषयों के कोर्स से जुड़ना हो तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं, व्हाट्सअप करके nine four five three double seven five zero three nine पे। यूपी पीसीएस की टेस्ट सीरीज भी चल रही है, उसमें भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। साप्ताहिक जो विभिन्न सुर्खियां थी वो पहले देख करके फिर आज की खबरें देखेंगे। सात मार्च से तेरह मार्च तक आपने क्या-क्या मुख्य मुख्य चीज़ें पढ़ी, केवल सुर्खियां देखेंगे। एक बांग्लादेशी पर्यावरण वकील रिजवाना हसन को 2022 के अंतर्राष्ट्रीय महिला साहस पुरस्कार के लिए चुना गया है। रिजवाना हसन को भारत, बांग्लादेश और नेपाल ने बीबीआईएन मोटर वाहन समझौते के कार्यान्वयन के लिए उनके द्वारा हस्ताक्षरित एक सक्रिय समझौता ज्ञापन को अंतिम रूप दिया है। आंध्र प्रदेश सरकार ने एक बार फिर Skoch state of governance ranking 2021 में शीर्ष स्थान हासिल किया है। किसने? आंध्र प्रदेश सरकार ने। झूलन गोस्वामी ने ऑस्ट्रेलिया की पूर्व स्पिनर लिन फुलस्टन के उनतालीस विकेटों की बराबरी की और महिला विश्व कप में संयुक्त रूप से सर्वाधिक विकेट लेने वाली गेंदबाज बन गई हैं। सरकार ने पूर्व वित्त सचिव अजय भूषण पांडे को राष्ट्रीय वित्तीय रिपोर्टिंग प्राधिकरण का अध्यक्ष नियुक्त किया है। गीतांजलि श्री का अनुवादित हिंदी उपन्यास टॉम्ब ऑफ सैंड अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2022 के लिए लंबे समय से सूचीबद्ध है। ये उपन्यास किसका है? गीतांजलि श्री का, याद रखिएगा। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने मार्च 2022 में कौशल्या मातृत्व योजना की शुरुआत की। बोध गया में भगवान बुद्ध की भारत की सबसे बड़ी शयन मुद्रा में मूर्ति का निर्माण किया जा रहा है। कहाँ? बोध गया में। दक्षिण कोरिया में यू सुंग येओल को देश का नया राष्ट्रपति चुना गया है। हंगेरियन संसद ने पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में कैटलिन नोवाक को चुना है। सूर्य के प्रकाश से बने ईंधन का उपयोग करने वाली पहली एयरलाइन होगी Swiss airline. Swiss International Airlines और उसके मूल लुफ्थांसा समूह ने अपने सौर विमानन ईंधन का उपयोग करने के लिए सिंथेटिक ईंधन समूह सिनहेलियन के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। यह स्विस को सन टू लिक्विड ईंधन का उपयोग करने वाली दुनिया की पहली एयरलाइन बना देगा। स्विस इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के लिए एक स्पिन ऑफ सिनहेलियन द्वारा तैयार की गई प्रक्रिया कार्बन तटस्थ मिट्टी के तेल का उत्पादन करने के लिए संकेंद्रित धूप का उपयोग करती है।
भारत नीदरलैंड संबंधों के 75 वर्ष पूर्ण होने पर विशेष लोगों का अनावरण। सीधे प्रश्न पूछेगा किस देश के साथ विशेष लोगों का अनावरण किया गया 75 वर्ष के संबंधों को पूरा होने पे, तो नीदरलैंड के साथ। मार्च 2022 में भारत और नीदरलैंड के बीच राजनयिक संबंधों के 75 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में एक विशेष लोगों का अनावरण किया गया। लोगों में कमल और एक ट्यूलिप दोनों देशों के राष्ट्रीय फूल हैं। लोगों के बीच में चक्र दोस्ती के बंधन को दर्शाता है। नीदरलैंड ने भारत को 3000 ताजे ट्यूलिप भेंट किए जो जवाहरलाल नेहरू भवन के बगीचों में लगाए गए थे। एच एनर्जी के जयगढ़ टर्मिनल पर पहुँचा भारत का पहला एफएसआरयू, फ्लोटिंग स्टोरेज और रीगैसिफिकेशन यूनिट एफएसआरयू। तो भारत की पहली फ्लोटिंग स्टोरेज और रीगैसिफिकेशन यूनिट होएगा जॉइंट महाराष्ट्र में एच एनर्जी के जयगढ़ टर्मिनल पर पहुँच गई है। जहाज 10 साल के चार्टर सौदे के तहत जयगढ़ बंदरगाह पर, अब जयगढ़ बंदरगाह कहाँ है ये पूछ सकता है, महाराष्ट्र में है, पर एच एनर्जी के एलएनजी आईआर टर्मिनल के लिए कार्य करेगा। आमा योजना और बहन योजना कहाँ की योजना है, किस सरकार की? सिक्किम सरकार की। तो सिक्किम सरकार गैर कामकाजी माताओं के लिए आमा योजना और छात्राओं के लिए बहिनी योजना लागू करेगी। आमा योजना के तहत राज्य की सभी गैर कामकाजी माताओं को उनके बैंक खातों में सालाना बीस हजार रुपये मिलेंगे। बहिनी योजना में राज्य सरकार कक्षा नौ और उससे ऊपर की छात्राओं को निःशुल्क सैनिटरी नैपकिन प्रदान करेगी। एचडीएफसी म्यूचुअल फंड ने शुरू की हैशटैग लक्ष्मी फॉर लक्ष्मी पहल। किसने? एचडीएफसी म्यूचुअल फंड ने। तो एचडीएफसी म्यूचुअल फंड ने एक विशेष एंड टू एंड महिलाओं के नेतृत्व वाली वित्तीय सशक्तिकरण पहल हैशटैग लक्ष्मी फॉर लक्ष्मी की घोषणा की है। यह एक अनूठी मिस्ड कॉल सेवा के माध्यम से महिला निवेशकों को उनके निकट एक महिला वित्तीय विशेषज्ञ से जोड़ेगा। महिला वित्तीय विशेषज्ञ महिला निवेशक के प्रश्नों का मार्गदर्शन और समाधान करेगी। उदाहरण के लिए म्यूचुअल फंड में क्यों और कैसे निवेश करें, एसआईपी के लाभ आदि। वित्तीय धोखाधड़ी के तौर तरीकों पर आरबीआई ने जारी की पुस्तिका। तो भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा बी अवेयर नामक एक पुस्तिका जारी की गई है। तो किसके द्वारा? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा जारी की गई है। यह धोखेबाजों द्वारा उपयोग किए जाने वाले सामान्य तौर तरीकों और विभिन्न वित्तीय लेन देन करते समय बरती जाने वाली सावधानियों के बारे में जानकारी देता है। यह नकली ऋण वेबसाइटों सहित SIM swap, vishing, phishing link, lottery इत्यादि जैसी आमतौर पर उपयोग की जाने वाली धोखाधड़ी तकनीकों के खिलाफ सुरक्षा उपायों पर विस्तार से बताता है। जलवायु बल अंटार्कटिका अभियान के लिए आरुषि वर्मा का चयन। पिस्टल और ट्रैप शूटिंग में राष्ट्रीय स्तर की निशानेबाज आरुषि वर्मा को मार्च 2022 में होने वाले 2041 जलवायु बल अंटार्कटिका अभियान में भारत का प्रतिनिधित्व करने के लिए चुना गया है।
अभियान का उद्देश्य जागरूकता बढ़ाना और अंटार्कटिका के संरक्षण के लिए काम करना है। 2041 क्लाइमेट फोर्स अगली पीढ़ी के सस्टेनेबिलिटी चैंपियन को प्रशिक्षित और विकसित करने के लिए एक वैश्विक पहल है। प्रियंका नुटक्की बनी भारत की तेईसवीं महिला ग्रैंड मास्टर। तो प्रियंका नुटक्की ने एमपीएल सैंतालीसवीं राष्ट्रीय महिला शतरंज चैंपियनशिप में अपना अंतिम डब्ल्यूजीएम महिला ग्रैंड मास्टर मानदंड हासिल किया। उन्होंने सात बटे नौ स्कोर हासिल किया, अर्थात नौ में सात स्कोर हासिल किया। दो मार्च 2022 को भारत की नवीनतम महिला ग्रैंड मास्टर बनने के लिए 2348 पर प्रदर्शन किया। उन्हें टूर्नामेंट में तीसरा स्थान भी मिला था। उन्होंने वर्ष 2021 के अपने तीसरे ओवर द बोर्ड टूर्नामेंट में अपना दूसरा डब्ल्यूजीएम और पहला आईएम अंतर्राष्ट्रीय मास्टर मानदंड अर्जित किया। हालांकि ये सभी चीज़ें महत्वपूर्ण नहीं हैं। प्रियंका नुटक्की बनी भारत की तेईसवीं महिला ग्रैंड मास्टर, बस इतना ही जानिए। भारत के सबसे बड़े तैरते सौर ऊर्जा संयंत्र का उद्घाटन, भारत का सबसे बड़ा है, याद रखिएगा, इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है। तो southern petrochemical industries corporation limited ने मार्च 2022 में भारत के सबसे बड़े तैरते सौर ऊर्जा संयंत्र का उद्घाटन और पूरी तरह से संचालन किया। तमिलनाडु के तूतीकोरिन में एसपीआईसी कारखाने के परिसर में स्थित यह 48 एकड़ का तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र बासठ एकड़ में फैले एक बड़े जलाशय पर स्थापित किया गया है। यह प्रतिवर्ष 42 मिलियन यूनिट बिजली पैदा करने में सक्षम है। तो इसके पहले आपने रामागुंडम वाला पढ़ा होगा, तो अब ये हो गया है। चेन्नई सुपर किंग्स बना भारत का पहला unicorn sports enterprise. Chennai super king देश का पहला स्पोर्ट्स यूनिकॉर्न बन गया। यूनिकॉर्न अर्थात छिहत्तर सौ करोड़ रुपए का जो स्तर है उसको छू लेने वाली जो कंपनियां हैं उनको यूनिकॉर्न का दर्जा दिया जाता है। तो चेन्नई सुपर किंग ने ये स्तर छू लिया है और ग्रे मार्केट ट्रेडिंग में 210 से 225 रुपए के प्राइस बैंड में इसकी हिस्सेदारी भी है। महेंद्र सिंह धोनी की अगुवाई वाली सीएसके ने दुबई 2021 में अपना चौथा आईपीएल खिताब जीता दुबई में। अब इसका मार्केट कैप अपनी मूल इकाई इंडिया सीमेंट से भी ज़्यादा हो गया है। दिल्ली हवाई अड्डा एशियाई एएसक्यू पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे के रूप में उभरा। तो दिल्ली हवाई अड्डे ने एशिया प्रशांत क्षेत्र में लगातार तीन वर्षों 2018, 19 और 20 के लिए उच्चतम श्रेणी के तहत सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे की स्थिति बरकरार रखी है। इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा एक बार फिर 2020 के लिए एशिया प्रशांत में आकार और क्षेत्र द्वारा सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे के रूप में उभरा है। इसे प्रतिवर्ष 40 मिलियन से अधिक यात्रियों की श्रेणी में सम्मिलित किया गया है, सम्मानित किया गया है।
विश्व स्तर पर सबसे अधिक अरबपतियों की आबादी के लिए नाइट फ्रैंक की द वेल्थ रिपोर्ट 2022 सूची में कौन सा देश शीर्ष पर है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका में सबसे ज्यादा अरबपति हैं। कितने हैं? सात सौ अड़तालीस हैं। चीन में पाँच सौ चौवन हैं, तो चीन दूसरे स्थान पे है। भारत अमेरिका एमसीजी बैठक का उन्नीसवां संस्करण किस स्थान पर आयोजित किया गया है? तो ये आगरा में आयोजित किया गया है। ठीक है, भारत अमेरिका एमसीजी बैठक का उन्नीसवां संस्करण। भारत और बेल्जियम के बीच राजनयिक संबंधों के कितने वर्ष पूरे हो चुके हैं? तो पचहत्तर वर्ष। भारत और बेल्जियम, इसी तरह भारत और नीदरलैंड के भी अभी हाल ही में पचहत्तर वर्ष पूरे हुए हैं राजनयिक संबंधों के। केंद्र सरकार के मंत्रालयों के लिए वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन द्वारा ई बिल सिस्टम लॉन्च किया गया था। प्रणाली किसके द्वारा विकसित की गई है? तो सार्वजनिक वित्तीय प्रबंधन प्रणाली पीएफएमएस, ठीक है, इसके द्वारा विकसित की गई। तो ई बिल प्रणाली को वित्त मंत्रालय के सार्वजनिक वित्तीय प्रबंधन प्रणाली पीएफएमएस प्रभाग द्वारा विकसित किया गया है। भारतीय वायुसेना द्वारा अभ्यास वायु शक्ति 2022 का आयोजन किस स्थान पर किया जाएगा? तो ये जैसलमेर में किया जाएगा। भारतीय वायुसेना द्वारा जो अभ्यास वायु शक्ति होता है उसका आयोजन। भारतीय सेना ने अपने कर्मियों को जानकारी लीक करने से रोकने के लिए कितने ऐप्स पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो कुल नवासी ऐप से प्रतिबंध लगाया है। भारतीय सेना ने अपने कर्मियों को जानकारी लीक होने से रोकने के लिए नवासी ऐप्स पर प्रतिबंध लगा दिया है। काहिरा में 2022 आईएसएसएफ विश्व कप में पुरुषों की 10 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाले भारतीय निशाने, निशानेबाज कौन है? सौरभ चौधरी। तो भारतीय निशानेबाज सौरभ चौधरी ने मिस्र के काहिरा में चल रहे 2022 अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाजी खेल महासंघ विश्व कप में पुरुषों की 10 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है। प्रोफेसर दीपक धर बोल्ट्जमान पदक से सम्मानित होने वाले कौन से भारतीय बन गए हैं? तो ये पहले भारतीय बने हैं। भारतीय विज्ञानी, भौतिक विज्ञानी के प्रोफेसर दीपक धर बोल्ट्जमान पदक से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। ठीक, तो ये एक महत्वपूर्ण है। बोल्ट्जमान पदक को किसने जीता है? दीपक धर ने। ठीक, तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।